आप लेक अभी ऐसा सुना है कि आप बैंक में लोन लेने गए और बैंक मेनेजर आपको बोलता है आपने डिग्री लेओ कि आपने घर तरismo ब Tableau हमारा बते डिग्री आ जाए है कि हमारा पस degree आ जाए तो हम life में successful बन जाएंगे पर actual में जब आपको पैसा चाहिए होगा अपने घर के लिए अपनी गाड़ी के लिए उसे expand करने के लिए और पैसा क्यों चाहिए होगा इसके पर हम बात करेंगे तो आपको आपकी degree के ऊपर कोई लोन नहीं मिलेगा आप देखोगे वो लोग जो आपसे कम बड़े लिखे हैं उन्हें लोन भी जादा मिल जाता है वो पैसे भी जादा कमा लेते हैं वह ऐसा क्यों होता है क्योंकि हमें हमेशा से degree की value दिखाई जाती है पर financial statement बिल्ड करने के ऊपर कभी value नहीं दिखाई जाती है कभी बात ही नहीं होती क्योंकि जो school में teachers पढ़ा रहे हैं आप बड़े धान से देखिए उनकी खुद की salaries बहुत कम है और आजकल तो मैं देखकर हरान हो रहा हूँ school में और colleges में आ गए है topics entrepreneurship entrepreneurship सिखाएंगे कौन सिखा रहा है जो 15 साल से उसी school में job कर रहा है मलब sorry to say but बात यह है कि entrepreneurship entrepreneur सिखाए समझ आता है finance वो सिखाए जिसके खुद के finances सही है समझ आता है जिसे doctor अगर operation करे समझ आता है बड़ मेकैनिक operation करे समझ नहीं आता बिलकुल ऐसे ही हो जाता है आप academics मलब जो subjects है mathematics पढ़ाना समझ आ रहा है बड़ entrepreneurship पढ़ाना समझ नहीं आ रहा similarly जिस इंसान के खुद के finances सही नहीं है पहला जो आदमी 50,000 रुपे के school में job कर रहा है definitely life में वो बहुत अच्छा नहीं कर रहे है तो अगर उन्हें बहुत अच्छा करना पढ़ेगा या उसके साथ कुछ और करना पढ़ेगा और अगर वो बहुत अच्छा करेंगे तो श En прекрас की job नहीं करेंगे point यहां पर यह मैं आप लोग की बात करहू बात ही नहीं कोई काम है कि अगर आप underpaid employees से यह expect करोगे कि वो extraordinary teachings दे हमारी आनेवली generation को तो this is not possible point यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आता है कि हमें कभी यह क्यों नहीं सिखाय जाता कि हमें अपनी financial statements बनानी है जिसके basis पर आपका bank manager आपको loan देने के लिए ready हो जाएगा तुरंट अगर वो अच्छी होगी तो पर अब financial statements में होती ही क्या चीज़ है देखो मैं आपको simply बता रहा हूँ यहाँ पर हम कोई accounts नहीं सीख रहे हम सीधा बात कर रहे हैं आप life में grow करोगे देखो मैं एक example देखो financial statement से पहले हम बात कर रहे हैं कि आपको debt की, loan की जुरुत पढ़ सकती है लाइफ में आप देखो कि हर बड़ा आदमी चाहे वो return tata जी हो चाहे मोकेश अमानी जी हो loan तो लिया हुआ उन्होंने उनकी company ने loan लेकर वो grow कर रहे हैं तो अगर loan लिया जाता है तो loan किस basis पर मिलता है और point number two आप लोगों को हो सकता life में इसकी जुरुत क्यों home loan लोग नेकल चीज़ा है, car loan समझा रहा हो सकता business के लिए loan लेना हो आपको यह समझा रहा है, एक ऐसा business है जिसमें हमें साल का 30% का profit हो सकता है बट अगर आपके पास 1 करोड रुपया है तो आपको 30 लाग का profit होगा बट अगर आपके पास 10 करोड रुपय होगे profit percentage सेम होगा बट आपको 3 करोड का profit होगा और अगर यह पैसा loan पर भी आया, उसमें कुछ ब्याज भी लगी हुए यह वो भी दे देंगे तब भी हमें कई करोड रुपय बच जाएंगे तो अब यह समझते हैं कि अगर आपको कभी life में leverage की जुरुत पड़ेगी तो वो कैसे मिलेगा आज हम बात कर रहे हैं आपके financial IQ को बढ़ाने के उपर अब intelligent बहुत सारे लोग है Warren Buffett कहते है अगर आपका IQ score बहुत अच्छा है तो थोड़ा बहुत दान दे दो क्योंकि अगर आप stock market से पैसा बनाने की सोच रहे हो तो आपको बहुत ज़दा extraordinary IQ की जुरूत ही नहीं है और similarly financial IQ की जब हम बात करते हैं तो वो extraordinary कुछ है नहीं basic चीज़े हैं जो आपको समझनी ज़रूरी है क्या क्या आता है अभी हम financial statement की बात करते हैं और फिर हम बात करेंगा आप अपना financial IQ कैसे बढ़ाने वाले हैं तो अब जब हम financial statement की बात कर रहे हैं तो आप यहाँ पर समझिए चार चीज़े हैं मुद्दे की बाते एक है आपकी सबसे पहले आपकी income जो आप कमा रहे हैं दूसरी होती है आपके assets तीसरी होती है आपके expense और चौत्था है आपकी liabilities अब मैं आपको एक simple सी चीज़ समझाता हूँ जब हम income में से expense को minus कर देते हैं तो यहां पर आजाता है हमारा profit जिसकी उपर आपको tax लगता है और अगर आप asset में से liability को खटा देते हैं तो यहां से आजाती है इंसान की net worth आपकी worth कितनी है तो हम बोलते हैं ना 100 करोड की net worth है इसकी क्योंकि उसके पास 100 करोड के assets होंगे और ना के बराबर liabilities होंगी तो इसी से उसकी net worth निकल गई और अगर एक आदमी बहुत अच्छे profits बना रहा है वो भी बहुत अच्छी चीज़ है पर यह चार चीज़ें आपको life में बहुत उपर लेकर जा सकती है अगर आपने ने समझना शुरू किया लोग इन चीज़ों के बड़ ध्यान नहीं देते है बड़ा हमने negligence वाली जिए रहे negligence समझते हो जो चल रहा है ठीक है जो हो रहा है ठीक है अब अगर आपने इन चार चीज़ों को समझने की जुरूत यहां तक करी है कि चलो समझते है तो asset वो चीज़ होती है जो आपकी जेब में पैसा लेकर आती है liability वो चीज़ होती है जो आपकी जेब से पैसा लेकर जाती है हमें यह समझ आ गया अभी तक अरगर आप इस सीरीज के अंदर है कि हमें assets को build करना है ऐसी चीजे जो हमारी जेμ में پیसा लेकर आए और ऐसी चीजे को कम करना है जो हमारी जेμ से पैसा लेकर जाए हमें अपनी इंकम बढ़ानी है और एक्सपेंस को कम करना है यह बिलकुँ सिंपल चीजे है इतनी सिंपल है बट फिर भी ये financial IQ की अगर मैं बात करूँ developed countries के अंदर ऐसे लोग जिने ये चार चीजे detail में पता हो 10 में से 4 लोगों को पता होती है 6 लोगों को नहीं पता होती है और developing countries जैसे की इंडिया, इंडिया के अंदर 10 में से 8 लोगों को ये 4 चीजे नहीं पता होती है आज आप मेरे चैनल पर सुन रहे हो तो बड़ा common है बड़ अगर आप अपने आसपस किसी इंसान से पूछो के बाई, net worth क्या होती है assets क्या होते, liabilities क्या होती तो वो negligence में जी रहे है उन्हें detail में नहीं पता हो उन्हें नाम नहीं पता हो, concept पता हो तो concept ही पूछ लो अब बात आती है कि आप अपनी income कैसे बढ़ाने वाले हो, assets को कैसे बढ़ाने वाले हो, एक दिन में नहीं होगा एक दिन में नहीं होगा पर focus यहीं पर होना चाहिए कि मेरे assets बिल्ड हो multiple source of income बिल्ड हो अब अपना financial IQ बढ़ाने के लिए आपको तीन चीज़ों पर सबसे पहले काम करना है एक चीज़ आपको budgeting करनी है ऐसा नहीं है कि शॉपिंग पर गए 10,000 का जूता समझा रहा तो वो खरीद लिया हो सकता है वो आदमी 25,000 रुपे कमा रहा हो तो वो खरी सकता भी 10,000 रुपे खर्च करना क्या बड़ी बात है बड़ी बात है यहाँ पर आपको एक रूल समझना है budgeting के एक simple सा रूल होता है हम financial IQ बढ़ाने की बात कर रहे हैं तो आपको भी अपना IQ बढ़ाना है रूल समझना है 50, 30, 20 रूल अब यह 100% होगे न तो अगर आदमी कोई 25,000 कमा रहा है उसे कैसे खर्चा करना है यह इस रूल के हिसाब से आप कर सकते हैं बड़ यह रूल मेरे हिसाब से सिर्फ तब तक valid है जब तक किसी आदमी की salary या income 4,000,000 रुपे से कम है 4,000,000 के उपर चीज़े बदल जाती है वक्त बदल जाता है जजबाद बदल जाता है बंदे का level भी बदल जाता है तो कहने का मतलब है 4,000,000 से उपर आप कमा रहे हैं तो फिर आप जादा save कर पाएंगी इससे समझो इसका मतलब यह है कि 50% आप जो भी कमा रहे हैं वो आपकी needs में जाना चाहिए अब भई घर का राशन पानी है बच्चों की स्कूल की fees है कुछ ऐसी चीज़े हैं जो needs है मतलब रोटी कपड़ा मकान वाली बाते जो है वो आपकी need है तो आप जो भी कमा रहे हैं वो अपनी basic primary needs के उपर आप 50% का खर्चा किजिए 30% जो है वो आप अपनी चाहतों के उपर लगा सकते हैं जैसे की shoes लेना बट अगर हम बात करें कोई आदमी 25,000 कमा रहे है तो 10% होता है 25 और 30% होता है 7,500 तो 7,500 आपको maximum allocation है एक महीने का उन चीज़ों के उपर जो आपकी चाहते हैं तो चाहत अगर हम देखें हमारी यह 10,000 का जोता और हमारा budgeting का एक rule कह रहा है 30% से उपर जाएगा तो पंगे में आ जाएगा तो आप अपने जो shoes लेना चाहरे थे जो आपकी wants में आ रहा था उन्हें afford नहीं कर सकते हैं और अगर आप नहीं खरीद भी लिए पालो 7,500 वाले खरीद लिए तो फिर पूरे महीने और आप अपने wants पर खर्चा नहीं कर पाएंगे अगर आप 25,000 कमाते हैं आप जादा कमाते हैं तो आपका यह formula के according चीज़े चेंज रहेंगे allocations बदर जाएंगे और 20% minimum minimum आपको save करना ही चाहिए अगर आप save नहीं कर रहे हैं तो आप अपनी family को एक trouble में डाल रहे हैं आपने future को अपने financial future को खत्रे में डाल रहे हैं क्योंकि आप कमात हो रहे हैं तो एक वो पता नहीं internet पर कोई video मैं देख रहा था तो एक video आगई कि जस तरीके से कमाया उस तरीके से उड़ाया मैं exact नहीं बोल पाऊँगा क्योंकि मुझे कुछ उसका meaning या था तो आपको दुबारे से बोल रहे हूँ तो pardon me for that तो कुछ ऐसा था कोई शेर और शायरी चल रहे थी दोनों बोला कि जस तरीके से हमने कमाया उसी तरीके से हमने उड़ाया नोटों पर हमने कभी रवर नहीं बादी तो यह सुनने में बड़ा अच्छा लगता है और भाई, नोटों पे रबड बादनी पड़ती है और आपने देखे बनी है नोटों पे रबडड बांद के रखते हैं तो दीरे-दीरे जोड़ जाता है उनके पाई गड्डियां खिट्टी हो जاتी है और जो लोग नोटों पे रबड नी बादते हैं और नोट कहा चले जाते हैं पता नहीं लगता तो यह आदर डालिये आप गुजराती मारवाडी बनियों से सीखिए कि भई नोटों पर रबडवानी जरूरी है लक्षमी माता बड़ी चंचल होती है कभी एक के घर कभी दूसरे के घर तो उन्हें समाल के रखना बड़ा जरूरी है तो यहाँ पर 20% आप सेव कीज़े अगर यह भी नहीं हो पा रहा तो आपका फिनाइशल आइक्यू बीक है पॉइंट नमबर डू अब जो आपने जोडा सेव किया सिर्फ सेविंग से नहीं आप अमीर बनेंगे शुरू करना चाते है ETF investing से शुरू कीज़े आप मेरी no loss value वीडियो देख सकते हो बहुत अच्छी वीडियो है वो मैं खुद आपको सज्च करूँगा आपके पैसे जादा जोड़ जाता है आप रियल स्टेट में इन्वेस्ट कर सकते हो बट इन्वेस्ट करो जो लोग इन्वेस्ट करते हैं वो लोग अमीर बनते हैं and that is the full stop उसके आगया और कुछ नहीं है आपको इन्वेस्टर बनना है और जब आपको जादा पैसे आ जाए तो दूसरों के धंदे में पैसे लगाना शुरू करते हैं finally तीसरी चीज़ जो बहुत important है जो लोग ignore करते हैं and that is debt management देखो उधार गलत नहीं होता अगर आप iPhone उधार पर ला रहे हो तो शायद मेरे सबसे गलत है बट अगर आपने home loan लिया उससे अपने अपना घर बना लिया सपन होगा मैं जुरू नहीं है आपको समझना पड़ेगा पर मेरे सबसे वो गलत नहीं होगा आप अपने वेपार को बढ़ाने के लिया loan लेते हो तो गलत नहीं है आपकी direction सही है आप सोच सही रहे हो और debt को manage करना बहुत जुरूरी है बढ़ जाधा तर लोग इंडिया के अंदर किस किस तरीके के loan ले रहे है personal loan personal loan क्यों लेते हैं लोग घर को renovate कराने के लिए घर में शादी आ जाती है उसके लिए emergency आ जाती है उसके लिए insurance नहीं कराते है कोई emergency आ जाती है health insurance नहीं है emergency आ जाती है इसलिए लोग loan ले लेते है personal loans ये debt management बहुत ज़रूरी है और अगर आप debt को ठीक तरीके से manage करते हैं आप loan लेते हैं loan को repay ढंग से करते हैं तो आपका civil score भी improve होता है तो आपके banker को पता लगता है इसका civil ठीक है तो अगली बार आपको loan मिलने के chances ज़ादा हो जाते है बट जिस इंसान का civil form ही नहीं है उसका civil खराब है लोग लिया और पैसे नहीं दे पाए तो फिर आपका civil खराब हो जाएगा loan नहीं मिलेगा अब point यहाँ पर यहाँ आता है ये जो financial statement की मैंने बात करी इसके अंदर जो चार major चीजें है आपकी regular income का एक track record important के है बात है नहीं साल में एक बार कमाया जो आप कमा रहे है आपका banker देखेगा consistently कमा रहे हैं नहीं कमा रहे जो भी कमा रहे है अगर आपकी salary आती है तो हर में नहीं आती होगी आप पैसा कमाते है profit कमाते है वो depend आपका business to business की उपर करता है बट वो यह देखेगा consistently हर साल आपके या हर quarter में profits बढ़ रहे हैं profits कैसे चल रहे हैं sales बराबर चल रही है नहीं चल रही यह कुछ चीजे हैं जो आपको समझने जरूरी है बिल्ड करना पड़ता है इनके उपर रहां देना पड़ता है कि यार मेरे को ने degree से मतलब नहीं है मेरी financial statement solid होनी चाहिए कोई देखे और बोले आरे आदमी solid है दूसरी चीज मेरे expense जो books में हो रहे हैं expense होना घलत बात नहीं है आपके business expenses हो सकते हैं तो जो आपके expense हो रहे है वो किस direction में लग रहे है अगर आपके expense business को expand करने में लग रहे है बहुत बड़ी है similarly assets क्या आपके time to time assets build होते जा रहे हैं या assets कम होते जा रहे है तो वो आपकी financial statement में दिखेगा अगर आपके पास कोई घर है real state है तो आप asset में डालोगे न आपकी machinery assets में जाएगी तो आपके बाइसे क्या क्या चीज़ है जो आपके assets है और फिर assets actual ऐसे होने चाहिए जो आपको income produce करके दे रहे हो तो गाडिया asset में आप डाल सकते हो but Robert क्यों सगी कहते हो liability होती है जिब से पैसे लेती है but point is this कि solid assets बनाओ life and finally liabilities ये important है कि मुझे देना किस किस का है भाई मेरे उपर उधार है कोई वो liability में चाहेगा तो liabilities कम होनी चाहिए यह मैं समझ आता है but क्या कोई ऐसी liabilities है जैसे हमने इस से पहले एक video बनाई थी कि आप अपनी liability को भी asset में convert कर सकते हैं अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप जा के देख सकते हैं but important है liabilities को कम रखना और assets को बढ़ाना और फिर budgeting, investing और debt management के ओपर धियान देना I hope इस video से आपको समझ आयोंगे वो important lesson जैसे आप अपना कुछ विचार है, अपना financial है, लोगों का financial IQ लोग कैसे बढ़ा सकते हैं उसकी उपर तो आप comments में बताइएगा हम आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक आप इस video को share कीजिए, प्यार दे सकते हैं आप इस video को